मतगणना लगातार जारी है और हम पल पल की अपडेट आपको फेसबुक पर लाइव आकर के दे रहे हैं। साथ ही साथ ट्विटर पर भी पूरे प्रदेश में क्या चल रहा है, कौन सी विधानसभा से कौन आगे चल रहा है, हर एक जानकारी दे रहे हैं। और अगर इस वक्त की बड़ी खबर की बात करें तो इस वक्त की बड़ी खबर यह है कि राजस्थान की सबसे चर्चित सीट शिव विधानसभा क्षेत्र में 30 राउंड कंप्लीट हो चुके हैं और वहाँ से रविंद्र सिंह भाटी दस हजार वोटों से आगे है। वहीं अगर बात बाड़मेर विधानसभा की करें तो 18 राउंड हो चुके हैं और वहाँ पर मेवाराम जैन 8,500 वोट से लीड बनाए हुए हैं। अलग अलग जगहों पर देखिए बाड़मेर में दो सीटें भाजपा जीत चुकी है, गुड़ा मालानी और सिवाना दोनों पर भाजपा के प्रत्याशियों ने जीत दर्ज कर दी है। और अब आगे अलग अलग जो है वो रुझान आ रहे हैं, क्योंकि अगर बात अपन बायतू की करें तो बायतू में सत्रह राउंड हो चुके हैं, जहां पर नौ हजार वोटों से उम्मेदाराम आरएलपी के जो हैं वो आगे तीन राउंड अब शेष बचे हैं। और इन तीन राउंड में हमेशा पिछली बार की तरह जो है वो पाटोदी क्षेत्र के और वहां पर हरीश चौधरी जो है उस क्षेत्र में मजबूत माने जाते हैं। अब देखने वाली बात होगी कि 2018 की पुनरावर्ती अब यहाँ पर होगी या फिर उम्मेदाराम बेनीवाल जो है बायतू से चुनाव जीत जाएंगे। इसके साथ ही अगर बात करें तो इस बार राजस्थान के कई ऐसे कांग्रेस के जो बड़े चेहरे हैं वो चुनाव हार चुके हैं। बात चाहे सीपी जोशी की करें या फिर अगर बात अलग अलग जगहों से बात करें तो गोविंद सिंह डोटासरा की बात करें, गोविंद सिंह डोटासरा भी हार चुके हैं। अलग अलग जगहों से बड़ी अपडेट। और बीजेपी के बड़े चेहरों की बात करें तो आमेर से सतीश पूनिया और तारानगर से राजेंद्र राठौड़ चुनाव जो है वो हार चुके हैं। डीडवाना से यूनुस खान चुनाव जीते हैं।
गुड़ा मालानी विधानसभा गुड़ा मालानी विधानसभा में टेबल संख्या एक पर नियुक्त कार्मिक शीघ्र से अपने स्थान पर पहुंच जाए।
अलग अलग जगहों से हम लोग आपको लगातार अपडेट दे रहे हैं। और अब अगले कुछ मिनटों में देखिए आखिरी दौर मतगणना का है वो आ चुका है। आखिरी दौर में हम बताएंगे, क्योंकि शिव को लेकर आज पूरे दिन ये अपडेट रहेगी शिव में क्या माहौल है, क्योंकि शिव में जो चुनाव रविंद्र सिंह भाटी को लेकर बताया जा रहा था, फतेह खान और रविंद्र सिंह भाटी की टक्कर मजबूती से मानी जा रही थी और ऐसे में फतेह खान को मजबूत बताया जा रहा था।
गुड़ा मलानी विधानसभा के टेबल संख्या एक पर नियुक्त प्रगणक और सुपरवाइजर अतिशीघ्र अपने स्थान पर पहुंच जाए।
अब चार राउंड शेष बचे हैं, चार राउंड में क्या उलटफेर होता है ये देखने वाली बात होगी। लेकिन तीस राउंड में जो है वो रविंद्र सिंह भाटी, हालांकि एक बार तो रविंद्र सिंह भाटी की जो लीड है वो पैंतीस हजार के करीब जा चुकी थी, फिर धीरे धीरे लीड कम होती गई और अब दस हजार तक पहुंची है। अब सिर्फ चार राउंड बचे हैं और बाड़मेर में अट्ठारह राउंड के बाद टोटल छब्बीस राउंड है और आठ राउंड जो हैं वो अभी भी शेष बचे हैं। तो अलग अलग जगहों से हम लगातार अपडेट दे रहे हैं। थोड़ी देर बाद वो जीते हुए नेता हैं वो अपने अपने अलग अलग जगह पर प्रमाण पत्र लेने के लिए यहाँ पर पहुंच जाएंगे और मैं अलग अलग जगहों से और आपको अपडेट देने की कोशिश करूंगा। अशोक गहलोत सरदारपुरा जीत चुके हैं और साथ ही साथ पब्बाराम विश्नोई फलोदी से पब्बाराम विश्नोई जो हैं, आप देखिए अशोक गहलोत को लेकर लोगों में कितनी उत्सुकता है कि अशोक गहलोत को लेकर क्या अपडेट मिलती है। पब्बाराम विश्नोई हैं फलोदी से, वो जीते हैं। लोहावट से गजेंद्र सिंह जो है वो मजबूत है। दिव्या मदेरना ओसिया से चुनाव हार चुकी है। इसके अलावा लूणी से जोगाराम पटेल जो है वो चुनाव जीते हैं। अलग अलग जगहों की अपडेट हम लगातार आपको बताते रहेंगे और अगर आपको हर एक राउंड की अपडेट चाहिए तो तुरंत प्रभाव से ट्विटर पर जाकर के हमें फॉलो कर दीजिए और हर एक जानकारी अब मतगणना के बाद हम आपको विश्लेषण करके एक एक विधानसभा का बताएंगे कि कहां पर क्या हुआ है।